गुड मॉर्निंग, जय हिंद। आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल climax academy में स्वागत है। चलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ जाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है पढ़ने के लिए तैयार हो जाएं। हम आपके साथ हाजिर हैं आपके अपने advancemaths के टॉपिक permutation का क्लास थर्ड। तो जल्दी से जल्दी सब लोग permutation की क्लास थर्ड लेने के लिए तैयार हो जाइए। अगर इसके पहले आप लोगों ने हमारी दो क्लासें नहीं देखी हैं तो आप हमारी मैथ की प्ले लिस्ट में जाके बहुत अच्छे तरीके से देख सकते हैं। अगर जो आज ही लाइव आया है या जो आज ही पढ़ना स्टार्ट कर रहा है, कल तक कहीं घूम रहा था, तो उसके लिए एक ही सजेशन है कि आप लोग जो है पहले जो है इसको अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए और इसके पहले जो दो क्लासें हमने ली हुई हैं तो उनको आप मैथ की प्लेलिस्ट में permutation advancemaths का एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसमें जाके अच्छे तरीके से देख लीजिए और फिर इसको देखिए। तो आप लोग ये नोट्स बनाते चलिएगा, जिस दिन भी चैप्टर ख़त्म होगा हम आपको पीडीएफ के माध्यम से ये पूरी जो है सीट इसकी प्रोवाइड करा देंगे और हम इस तरीके से पढ़ाएंगे कि यूट्यूब पर इतना डिटेल से permutation आपको कम ही देखने को मिलेगा। एक बार आप हमारी पूरी क्लास ले लीजिए, फिर उसके बाद आपको permutation कहीं नहीं पढ़ना पड़ेगा, मात्र आप इतने ही क्वेश्चन पढ़ लीजिए, बहुत ज़्यादा पर्याप्त है। तो चलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है अपने मित्रों को जोड़ लेंगे, लिंक को शेयर कर दीजिए और सभी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी लोगों को। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ जाइए और बताइए देखिए कि हमारे साथ पढ़कर आपको कैसा लग रहा है। देखिए इस महामारी में भी हम आपके साथ में हैं, काफ़ी दिन हो गए तो हम लोग आ नहीं पा रहे थे पढ़ाने के लिए क्योंकि ये सब व्यवस्थाएं अरेंज नहीं हो पा रही थी, मगर अब पॉसिबल हो पाया है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है जुड़ जाइए। देखिए हम आपको एक बात बताना चाहेंगे, बात क्या होगी कि आपको पढ़ने में खुशी मिले या ना मिले, मगर हमें पढ़ाने में बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है, क्योंकि हमें पता है कि हम आपको पढ़ने के लिए सिर्फ अपना कैरियर दिखता है, हमको पढ़ाने के लिए सिर्फ अपना कैरियर नहीं दिखता, हमारे साथ हज़ारों बच्चे जुड़े हुए हैं। तो अगर हम डेली पढ़ाएंगे तो हमारे ऐसे बच्चे हैं जो डेली पढ़ेंगे। तो हम देखिए क्या करेंगे, हम उन बच्चों के फ्यूचर के साथ में खिलवाड़ नहीं कर सकते, तो हम डेली आपको पढ़ाएंगे, इस बात की गारंटी है, क्योंकि हमारा जीवन ही पढ़ाने के लिए समर्पित है। हम आपके साथ चौबीसों घंटे तैयार हैं पढ़ाई को लेके। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ जाएं और जो नए हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब कर लें और जिन्होंने अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करिए और बताइए कि आपको हमारे साथ क्लास करके कैसा लग रहा है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करके बताएंगे कि आप लोगों को कैसा लग रहा है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं permutation का क्लास थर्ड। तो देखिए permutation आपको पढ़ा रहे थे और अभी हमारा जो पिछला क्लास था उस पर हम पढ़ा रहे थे अल्फ़ाबेट पर आधारित प्रश्न। तो चलिए permutation तो देखो चल ही रहा है, मगर हमने कहा था कि आपको क्या करना है, आपको फैक्टोरियल के मान याद कर लेना है। तो हमारा ये प्लान है कि आज फिर से थोड़ा सा आपको याद करा देते हैं। याद कर लीजिए, हमने समझाया हुआ है। जब तक हम permutation पढ़ाएंगे आपको फैक्टोरियल तो भूलने नहीं देंगे। तो चलिए हमारे साथ रिवीजन करेंगे फैक्टोरियल का। तो यहाँ से देखिएगा, बताएंगे सब बच्चे कमेंट में फैक्टोरियल एक का मान बताइए, कमेंट में सब लोग बताइए फैक्टोरियल एक का मान कितना होगा। चलिए आया, चलिए फैक्टोरियल एक का मान कमेंट में बताइए। तो फैक्टोरियल एक का मान होता है एक। अब चलिए यहाँ से देखिए कमेंट करके बताइए फैक्टोरियल दो का मान क्या होगा। तो देखेंगे फैक्टोरियल दो का मतलब होता है दो गुणा एक, यानी फैक्टोरियल दो का मान कितना होता है दो। अब चलिए जो भी लोग देख रहे हैं तो बताएंगे कमेंट करके कि फैक्टोरियल तीन का मान कितना होता है। तो फैक्टोरियल तीन का मान होता है आपका तीन गुणा दो गुणा एक। तो यहाँ से देखेंगे फैक्टोरियल तीन का मान कितना होगा, छः होगा। अब देखिए यहाँ से देखेंगे फैक्टोरियल चार, तो फैक्टोरियल चार का भी मान आप कमेंट बॉक्स में बताएं कितना होता है। तो फैक्टोरियल चार का मतलब होता है चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। तो फैक्टोरियल चार का मान कितना होता है, फैक्टोरियल चार का मान होता है चौबीस। अब चलिए यहाँ से बताएंगे फैक्टोरियल पाँच के बारे में। तो फैक्टोरियल पाँच का मतलब होता है पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। तो चलिए यहाँ से देखो बताएंगे कमेंट करके फैक्टोरियल पाँच का मान कितना होता है। जल्दी जल्दी कमेंट करिए और बताइए फैक्टोरियल पाँच का मान कितना होता है। तो फैक्टोरियल पाँच का मान भी आपको हमने याद करा दिया, फैक्टोरियल पाँच का मान होता है एक सौ बीस। अब देखेंगे यहाँ से फैक्टोरियल छः, तो फैक्टोरियल छः का मान भी सबको याद है। फैक्टोरियल छः का मान होता है छः गुणा पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। तो फैक्टोरियल छः का मान कितना होता है, सात सौ बीस होता है। अब देखेंगे यहाँ से फैक्टोरियल सात का मान आपको याद कर लेना है और हमने बताया भी हुआ है। फैक्टोरियल सात का मतलब होता है सात गुणा छः गुणा पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। तो यहाँ से देखेंगे कि फैक्टोरियल जो है सात का मान होता है पाँच हज़ार चालीस। तो ये मान भी आपको याद कर लेना है। अब चलिए देखेंगे यहाँ से फैक्टोरियल आठ, तो ये मान भी हमने आपको याद करा दिया है। फैक्टोरियल आठ का मतलब होता है आठ गुणा सात गुणा छः गुणा पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। तो यहाँ से देखेंगे फैक्टोरियल आठ का मान होता है चालीस हज़ार तीन सौ बीस। जब आप डेली मान याद करोगे तो आपको याद हो जाएंगे, और जब याद हो जाएंगे तो सवाल बनाना बहुत आसान हो जाएगा। तो ध्यान से देखिएगा, ये मान आप अच्छे तरीके से याद कर लीजिए और इसके बाद हम सवाल बताते हैं तो देखो आपको अच्छे तरीके से समझ में आने लगेगा। और आप लोग अच्छे तरीके से पढ़िए। जो लोग लेटे लेटे पढ़ रहे हैं तो उनको एक, जो हम जो है एक सजेस्ट करेंगे कि आप लोग उठ के आराम से बैठ जाइए, अच्छे तरीके से मोबाइल सामने रख लीजिए और अपना रफ पेन खोल लीजिए और चीज़ों को जो हम बोलें सवालों को लगाइए। फिर उसके बाद आप या तो स्क्रीनशॉट ले लें या बाद में फिर से वीडियो की स्पीड बढ़ाकर आप दोबारा देखिए और एक नोट्स कंप्लीट करिए। एक जो है नोट्स आप बना लीजिए permutation का और एक अर्थमेटिक का बना लीजिए, तो दोनों हम आपको कराते चले जाएंगे। तो देखिए क्या होगा कि आप धीरे धीरे पढ़ते चले जाओगे और डेली काम करते चले जाओगे तो एक दिन ऐसा समय आएगा कि आपसे बहुत अच्छे तरीके से बनने लगेगा और आपको पता भी नहीं चलेगा, चीज़ें आप अच्छे तरीके से सीख जाएंगे। तो चलिए हम आपको देखो ये याद हो गया और याद हो गया है तो आप इसको अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए, ठीक है। अब चलिए बताते हैं इसके बाद आपको। देखो कल हम पांच प्रकार के क्वेश्चन तो समझा ही चुके थे, आज हम पढ़ाने वाले हैं अल्फ़ाबेट पर आधारित प्रश्न टाइप सिक्स। तो आपको देखो आज टाइप सिक्स से टाइप टेन तक के क्वेश्चन पढ़ाएंगे और आज आपका अल्फ़ाबेट पर आधारित प्रश्न खत्म करने का हमारा उद्देश्य है। तो आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा। कुछ लोग ऐसा होता है कि आते हैं लाइव तो आते हैं, क्लास देखी कि सर पढ़ा रहे हैं और सर के दर्शन किए और चला गया। तो आप लोगों को दर्शन नहीं करना है कि हमें देख के चले जाए, जाना है ही नहीं है। या तो आओ ना, आओ तो फिर जाओ ना, क्योंकि अगर आओगे और जाओगे तो चीज़ें उतनी अच्छी नहीं हो पाएंगी। हम आपको वही फीलिंग लाएंगे जो आप ऑफलाइन क्लास में लाया करते थे और आप लोगों को ऑफलाइन में हमसे पढ़ने में बहुत मज़ा आता था। ऐसा हमने जो है मान के चला है, तो आप लोग उसी तरीके से हम समझेंगे कि आप उसी तरीके से पढ़ेंगे कि आपको समझ में आएगा। तो चलिए स्टार्ट किया जाए, बिना टाइम का बर्बाद किए आपको हम जो है आज की क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। तो चीज़ों को आपको समझ लेना है। और चलिए अब लिखते हैं टाइप सिक्स। तो ध्यान से देखेंगे टाइप सिक्स में आपको क्वेश्चन बताते हैं। टाइप सिक्स में आपको तीन क्वेश्चन बताएंगे, तो एक एक टाइप के क्वेश्चन आपको समझ लेना है। तो चलिए टाइप सिक्स में पहला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, ट्रायंगल शब्द के अक्षरों से ऐसे कितने शब्द बनाए जा सकते हैं जिनके आदि में टी और अंत में ई हो। यानी देखो बहुत ही प्यारा शब्द है आपका ट्रायंगल, जिसकी स्पेलिंग है आपकी T R I T R I A N G L E. देखो यहां से देखेंगे जी एल ई, ये आपका हो गया ट्रायंगल। क्या कहा है, ट्रायंगल शब्द से, ट्रायंगल शब्द के अक्षरों से कितने शब्द बनाए जा सकते हैं जिनके आदि में टी और अंत में ई हो। तो यहाँ से आदि और अंत क्या है, तो पहले ये देखेंगे ट्रायंगल में टोटल लेटर कितने हैं। तो काउंट करिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। टोटल लेटर कितने हैं, आठ है। तो देखो इसको बनाने का बड़ा सिंपल तरीका होगा, आप यहाँ से ऐसा बॉक्स बनाओगे। चलिए आपको सिखा देते हैं, आगे अंकों पर आधारित प्रश्न पढ़ाएंगे तो चीज़ें आपको समझाएंगे, इसीलिए आप यहीं से आदत बॉक्स की डाल लीजिए। हालांकि बिना बॉक्स बनाए भी आपका बहुत अच्छे तरीके से हो जाएगा, मगर आप आदत डाल लीजिए। कितने लेटर है आपके, आठ, तो आठ डब्बे बना लें। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और एक यहाँ बना लेंगे तो टोटल कितने हो जाएंगे, आठ। तो आठ डब्बे बना लिए। अब देखो सवाल ये क्या कह रहा है, अगर ट्रायंगल शब्द को कितने प्रकार से लिखना होता तो सीधा फैक्टोरियल आता, मगर इसमें कंडीशन बेस्ड सवाल है कि जिसके आदि में टी और अंत में ई हो, यानी प्रारंभ में टी होना चाहिए और अंत में ई होना चाहिए। ये इस सवाल की क्या है, कंडीशन है। यानी इसको, इसका मतलब ये हो गया कि इसमें टोटल आठ लेटर थे और आठ लेटरों में दो लेटरों को क्या कर चुका है, फिक्स कर चुका है। तो कितने लेटर बचे आपके, सिक्स। और इन सिक्स को कहाँ रख सकते हैं, यहाँ पर। यहाँ देखो ये एक डब्बा हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, और ये चौथा हो गया, और ये पांचवा हो गया, और ये छः हो गया। यानी इसका मतलब कि टोटल डब्बे कितने हैं आपके, छः। यानी जब दो आपके ये फिक्स हो चुके हैं तो इनको तो हम काउंट नहीं करेंगे, क्योंकि कोई भी शब्द बनाओ इसको प्रारंभ में टी और अंत में ई होना चाहिए। इसका मतलब आपके जो सिक्स लेटर बचे वो कहाँ पे अरेंज हो सकते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर होंगे ना। तो यहाँ से इसको लिखने का तरीका होगा फैक्टोरियल कितना, सिक्स। कितना होगा फैक्टोरियल, सिक्स। यानी फैक्टोरियल सिक्स, क्योंकि सिक्स लेटर हैं तो सिक्स डब्बे हैं तो सिक्स प्रकार से लिखा जा सकता है। यानी आपका आंसर कितना आ गया, फैक्टोरियल छः। अब हमें पता है कि फैक्टोरियल छः का मतलब होता है छः गुणा पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, यानी छः लेटर हैं तो छः डब्बों में बन सकते हैं। और फैक्टोरियल छः का मान हमने आपको याद कराया है कि फैक्टोरियल छः का मान होता है सात सौ बीस। याद है ना सबको? तो याद होगा कि फैक्टोरियल छः का मान होता है आपका सात सौ बीस। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका आ जाएगा सात सौ बीस, आपका राइट आंसर आ जाएगा। उम्मीद करते हैं कि सबको समझ में आ गया है। तो चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए कैसा लगा ये क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। सब लोग इस क्वेश्चन का जो भी लोग देख रहे हैं उसका स्क्रीनशॉट लेके हमें हमें व्हाट्सअप कर दीजिए, ताकि हमको पता चलेगा कि इतने हमारे प्यारे स्टूडेंट हैं जो पढ़ रहे हैं और हमारी बात भी मान रहे हैं। तो आप हमें व्हाट्सअप भी कर दीजिए इसका स्क्रीनशॉट। चलिए सब लोग लीजिए। तो देखो उम्मीद करते हैं कि सबने ले लिया है। अब चलिए अगला क्वेश्चन आपको बताते हैं। तो एक एक टाइप के क्वेश्चन आपको आराम से पढ़ाएंगे, आपको ये नहीं लगेगा कि जो है समझ में नहीं आ रहा। बस आप लोग धैर्य बनाए रखिए और हमारे साथ जुड़े रहिए, हम आपको सिखाने की गारंटी लेते हैं। तो देखो यहाँ से अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका। अगला क्वेश्चन है आपका, देखेंगे यहाँ से, बहुत ही प्यारा शब्द है आपका इक्वेशंस। शब्द के अक्षरों को कितने तरीके से व्यवस्थित किया जा सकता है जिसमें एन प्रारंभ में और टी हमेशा अंत में हो। अब देखिए यहाँ से वैसे ही क्वेश्चन है, समझने की कोशिश सब लोगों को करना है। इक्वेशन स्पेलिंग क्या है आपकी, E Q U A T I O N S, ये है देखो आपका इक्वेशन से लिखा हुआ है। इसमें क्या बोला है, शब्द के अक्षरों को कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है जिसमें एन प्रारंभ में और आपका टी हमेशा अंत में हो। तो ध्यान से देखेंगे इसमें टोटल लेटर कितने लिखे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ। कितने लिखे हैं, नौ लिखे हैं ना। तो यहाँ से क्या करेंगे आप, यहाँ से ऐसे बॉक्स बना लेंगे। कितने बॉक्स बना लेंगे, नाइन। आपको नौ क्या करना है, ऐसे बॉक्स बना लेना है। तो ध्यान से देखो ये हो जाएगा एक, फिर देखेंगे ये हो जाएगा दो, ये हो जाएगा तीन, ये हो जाएगा चार, ये देखो पाँच, ये हो जाएगा छः, ये हो जाएगा सात और ये हो जाएगा आठ और एक नौ। चाहे काउंट करेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ। अब देखो क्या बोला है, प्रारंभ में एन और अंत में टी हो, यानी प्रारंभ में एन होना चाहिए और अंत में आपका टी होना चाहिए, यानी दो लेटर इन नौ में से दो क्या हो गए आपके, फिक्स हो गए। तो देखो इनको तो आप काउंट नहीं करेंगे क्योंकि जो भी आपका एक शब्द बनेगा उसमें एन प्रारंभ में और टी आपका अंत में होगा। अब जो कितने लेटर बचेंगे आपके, सात।
सात बचेंगे ना, तो उनको कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है? फैक्टोरियल सात प्रकार से। और फैक्टोरियल सात का मान आपको याद है कितना होता है? पाँच हजार चालीस होता है। फैक्टोरियल सात का मान कितना होता है? पाँच हजार चालीस होता है। अब देखो यहां से कितने आपकी जगह बची, यहां बचा एक, दो, यहां से देखेंगे तीन, चार, पाँच, छः और सात। तो देखेंगे यहां से कि अब आपके सात जगह बची हैं। बहुत आसान है, नौ में से दो फिक्स हैं तो सात बचा, तो सात को लिखने का तरीका फैक्टोरियल सात। मगर अभी ऐसा इसलिए समझा रहे हैं कि आगे आपका काम आने वाला है, इसीलिए आप अच्छे समझ लीजिए। इन सात लेटरों को सात डब्बों में सात प्रकार से सेवन, फैक्टोरियल से व्यवस्थित किया सकता है। और फैक्टोरियल सेवन का मतलब होता है six, seven into six into five into four into three into two into one. तो यहाँ से देखेंगे कि फैक्टोरियल सात का मान होता है आपका पाँच हज़ार चालीस। तो आप इसको अच्छे तरीके से क्वेश्चन को नोट कर लीजिए और उम्मीद करते हैं कि सबको समझ में आ रहा होगा। तो इस प्रकार से आप देखिए हमारी क्लास देखिए और आप अच्छे से चीज़ों को क्लियर करिए और बताइए कैसा लग रहा है। अब आप अच्छे तरीके से एक एक चीज़ों को पढ़ते चलिए, जल्दी जल्दी का कोई काम नहीं है। आप लोग आराम से देखिए और आराम से चीज़ों को कॉपी करते चलिए और अच्छे से पढ़ते चलिएगा। अब देखो अगला क्वेश्चन कह रहा है इसी प्रकार से, देखिए शब्द है आपका, बहुत प्यारा शब्द है डॉटर। डॉटर शब्द के अक्षरों से कितने शब्द बनाए जा सकते हैं जिसके प्रारंभ में ए तथा अंत में आर हो। तो यहां से देखेंगे आपका प्यारा शब्द है डॉटर, डी ए यू, यहां से देखेंगे D A U G H T E R. यहां से देखो ये डॉटर आपका लिखा हुआ है, तो इस शब्द से कितने शब्द बनाए जा सकते हैं कि प्रारंभ में ए तथा अंत में आर हो। अब देखो इसमें टोटल लेटर कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ है। तो क्या करना है आपको, आठ डब्बे बना लेना है। तो आपने क्या किया, आठ डब्बे ऐसे बना लिए। सब लोग आठ डब्बे बना लेंगे और देखेंगे, लिखेंगे पहला डब्बा ये हो गया, दो तीन चार पाँच छः सात, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। टोटल कितने हो गए? आठ। अब देखो बोला है कि प्रारंभ में ए तथा अंत में आर हो, यानी प्रारंभ में ए रखना है और अंत में आर रखना है। तो यहाँ से देखो कि जब आठ में से दो को क्या कर दिया, फिक्स कर दिया, तो कितने बचेंगे आपके? छः। और फैक्टोरियल छः का मान कितना होता है? सात सौ बीस। तो बस यहाँ से इसका बहुत आसानी से आंसर आ जाएगा। ये हो जाएगा आपका एक, ये हो जाएगा दो, यहाँ हो जाएगा आपका तीन, और ये हो जाएगा चार, और ये हो जाएगा पाँच, और ये हो जाएगा छः। यानी छः लेटर बचे। और छः को व्यवस्थित करने का तरीका होगा आपका फैक्टोरियल छः। और फैक्टोरियल छः का जो मान होता है वो ध्यान से देखें कितना होगा, छः गुणा पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। तो फैक्टोरियल छः का मान सबको याद है, फैक्टोरियल छः का मान होता है सात सौ बीस। यानी डॉटर शब्द में अगर ए को प्रारंभ में रखा जाए और आर को अंत में रखा जाए तो कुल कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है? सात सौ बीस प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है। तो इस प्रकार से आपका जो है टाइप फर्स्ट खत्म होता है। उम्मीद करते हैं कि टाइप फर्स्ट आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो आप लोग कमेंट करके बताइए कितने लोग हैं जो ये पढ़ रहे हैं और बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया है। तो जल्दी जल्दी अपना नाम लिखिए, अपना नाम बताइए कमेंट में कि जो है किसको किसको समझ में आ गया है। तो जल्दी जल्दी अपना नाम लिखते चले जाइएगा। और एक बार वीडियो को जो है, वीडियो का लिंक कॉपी कर लेते हैं ना आप, अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे लगा दीजिए या अपने मित्रों को ग्रुप ग्रुपों में अब शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ें और अपने मित्रों को जोड़ लीजिए। और जितने भी स्टूडेंट दे, देख रहे हैं इनसे हमारी एक फिर रिक्वेस्ट है, हमने कल भी बताया था कि आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को सब्सक्राइब करवाएं, अपने मित्रों को बताएं। एक स्टूडेंट डेली कम से कम पाँच मित्रों को बताएं कि climax academy में यूट्यूब में बढ़िया से क्लास चलती हैं, आप लोग अच्छे अच्छे से देखिए और उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और डेली सुबह से क्लासें लीजिए ताकि आपका शरीर स्वस्थ रहेगा और मन मस्त रहेगा। सुबह से आप जग भी जाएंगे और अच्छे से क्लास भी ले पाएंगे। अब चलिए टाइप आपका सिक्स कंप्लीट हो गया, अब बनाते हैं टाइप सेवन। टाइप सेवन में देखिए क्या क्वेश्चन कह रहा है, शब्द डिजाइन के अक्षरों को अलग-अलग कितनी तरह से सजाया जा सकता है कि स्वर दोनों छोर पर हों। यहां से देखो बहुत ही प्यारा शब्द है आपका डिजाइन। यहां से देखेंगे शब्द क्या है आपका, design, D E S D E S I G N. ये देखिए, ये शब्द है आपका डिजाइन। कह रहा है डिजाइन शब्द को कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है ताकि दोनों स्वरों पर क्या हो, स्वर हो, दोनों छोरों पर। छोर का मतलब होता है किनारा। तो देखो स्वर कौन से हैं आपके, ये है ई और ये है आई। तो इतनी प्रकार से आपको व्यवस्थित करना है कि दोनों छोरों पर स्वर हो। तो देखो कैसे बनेगा, डिजाइन में टोटल कितने लेटर हैं, एक दो तीन चार पाँच और छः। तो टोटल छः लेटर है आपके। तो ध्यान से देखेंगे इसको कैसे बनाएंगे, हम क्या करेंगे, यहाँ छः डब्बे बना देंगे। तो ये देखो हमने क्या किया, छः डब्बे बना दिया। छः डब्बे देखो हमने बना दिए। ये हो जाएगा एक, ये हो जाएगा दो, ये हो जाएगा तीन, चार, पाँच और छः। ये देखो छः बना दिए। अब आपसे क्या बोला है कि दोनों छोरों पर स्वर हो। स्वर देखो दोनों छोरों पर बोला है, तो यहाँ ध्यान से देखेंगे स्वर क्या है, ई, और यहाँ क्या आएगा, आई। तो ये देखो ऐसा बन सकता है ना, ऐसा बन सकता है, दोनों छोरों पर स्वर हैं। मगर यहाँ देखो एक संभावना प्रकट होती है, उसने कहा है कि दोनों छोरों पर स्वर होना चाहिए, तो उसने ऐसा तो नहीं बोला है ना कि प्रारंभ में ई और अंत में आई हो। तो देखो यहाँ दोनों छोरों पर स्वर हैं, या इसकी एक इसकी और कंडीशन बन सकती है। कंडीशन क्या बन सकती है, देखिएगा सब लोग ध्यान से देखिएगा। एक कंडीशन आपकी ये बन सकती है, एक दो तीन चार पाँच और छः। तो देखिए एक कंडीशन आपकी ये बन सकती है कि यहां देखो आई रख लें और यहां आप ई रख लें, तो क्या बताओ यहां भी दोनों छोरों पर स्वर है और यहां भी दोनों छोरों पर स्वर है, तो क्या गलत है क्या, बोलिए गलत है क्या? तो गलत नहीं है, क्योंकि यहां भी देखो उसने ऐसा स्पष्ट नहीं बोला है ना कि प्रारंभ में ई और अंत में आई हो, कि प्रारंभ में आई अंत में ई हो, तो हम दोनों प्रकार से इसको अरेंज कर सकते हैं। अब देखो यहां जब छह में से दो आपके लेटर फिक्स हो गए तो यहां कितने बचेंगे, चार। तो एक दो तीन और चार, यानी चार डब्बे बचे और चार लेटरों को व्यवस्थित करना है, तो इसको कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है, फैक्टोरियल चार प्रकार से, क्योंकि चार लेटर हैं और चार डब्बों में फिक्स करना है तो फैक्टोरियल चार। और फैक्टोरियल चार का मान देखो हमको याद है कितना होता है, चौबीस होता है। फैक्टोरियल चार का मान कितना होता है, चौबीस होता है। और यहां भी ध्यान से देखेंगे कि फैक्टोरियल यहां देखो एक दो तीन और चार। तो यहाँ भी देखेंगे आप, तो यहाँ व्यवस्थित करने का तरीका भी क्या होगा, चार जगह है तो फैक्टोरियल चार, और फैक्टोरियल चार का मतलब कितना होगा, चौबीस। तो यहाँ देखो अगर ई प्रारंभ में और आई अंत में होगा तो कुल 24 लेटर बनाए या 24 शब्द बनाए जा सकते हैं, और अगर आई प्रारंभ में होगा और ई अंत में होगा तो भी 24 बनाए जा सकते हैं। यानी कुल कितने शब्द पूछा है ना, कुल कितने अलग अलग किन तरह से सजाया जा सकता है, तो कुल तरीके कितने होंगे, तो यहाँ पे लिख दे कुल तरीके। चलिए यहाँ देखेंगे कुल तरीके हम लिख देंगे। यहाँ देखो कुल तरीके कितने होंगे, 24 वहाँ होंगे और 24 यहाँ होंगे, तो कुल कितनी तरह सजाया जा सकता है, तो देखेंगे 24 प्लस 24 यानी 24 24 कितना हो जाएगा, 48। तो कुल 48 तरह से सजाया जा सकता है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये हमारा क्वेश्चन ये बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो चलिए एक बार फिर से हम थोड़ा सा वीडियो रोक लेते हैं, थोड़ा सा गर्मी बहुत लग रही है, ध्यान से देखेंगे। तो हम क्या करेंगे, जब तक हम रुके हैं आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लीजिए सब लोग स्क्रीनशॉट, और जल्दी से मित्रों को शेयर कर दीजिए और लिंक को कॉपी कर लीजिए, लिंक को भी शेयर कर दीजिए ताकि और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ें और हमको और पढ़ाने में खुशी मिले, तो और तेज़ी तेज़ी से बोलकर पढ़ाएं। अभी थोड़ा सा आवाज़ धीमी निकल रही है क्योंकि लोग कम जुड़े हुए हैं। जब आप ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को जोड़ोगे और एक दिन ऐसा आएगा कि आप जोड़ोगे, आप पढ़ोगे और दूसरों को सजेस्ट करोगे आप भी पढ़ो, तो देखिए उस दिन हमारी जो है पढ़ाने की क्वालिटी बदल जाएगी और हमें और खुशी मिलेगी, फिर हमको आपको और अच्छे तरीके से और बड़ी-बड़ी क्लासें लेकर आएंगे। तो आप लोगों ने सबको शेयर कर दिया होगा और आज नहीं कर पाए तो कल कर देना, स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को शेयर करिए। सब लोग अच्छे तरीके से देख रहे हैं, सबको समझ में आ रहा होगा। अब चलिए इसी प्रकार का आपका एक और क्वेश्चन है तो उसको हम देखो बता देते हैं, तो आपको क्वेश्चन को समझना है और चीज़ों को जानना है। देखिए एक आपका गिनती वाला क्वेश्चन है, उसको ध्यान से देखेंगे। क्या कह रहा है, प्रत्येक अवस्था में अंक छः और पाँच को अंतिम छोरों पर रखते हुए प्रत्येक अवस्था में प्रत्येक अंक का केवल एक बार प्रयोग करते हुए संख्या पच्चीस उनहत्तर चौहत्तर की अलग-अलग कितनी तरह से लगाया जा सकता है। आपका आरबीआई क्लर्क में आया हुआ क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए सेम क्वेश्चन वही, सेम आंसर वही, बस थोड़ा सा समझ, समझने का तरीका अलग होगा। तो यहाँ से देखो संख्या कितनी लिखी हुई है आपकी, पच्चीस, उनहत्तर और चौहत्तर, ये आपका देखो लिखा हुआ है पच्चीस, उनहत्तर और चौहत्तर। अब क्या कहा है कि छह और पांच अंतिम छोरों पर रखना है। अंतिम छोर कौन होते हैं? किनारे पर। छह और पांच कहाँ रखना है? किनारों पर रखना है। तो देखिए फिर वही सवाल आपका बन गया। टोटल लेटर कितने हैं? टोटल लेटर कितने हैं आपके? टोटल संख्याएं लिखी हुई हैं, नंबर लिखे हुए हैं सिक्स। तो क्या करेंगे, यहां से डब्बे बनाएंगे। कितने डब्बे बनाएंगे? छह डब्बे बनाएंगे। तो ये देखो यहां से छह डब्बे बना लिए। तो देखो छह डब्बे बना लिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह, छह डब्बे बना लिए। अब देखिए उसने क्या कहा है, अब प्रत्येक अवस्था में छह और पांच अंतिम छोरों पर हों, यानी छह और पांच अंतिम छोर पर हों। तो देखो एक कंडीशन तो ये बन सकती है कि छह और पांच अंतिम छोर पर है, मगर उसने ऐसा नहीं बोला है ना कि छह प्रारंभ में हो और पांच अंत में हो, अंतिम छोरों पर है। तो देखो यहां भी अंतिम छोरों पर है, या वही कंडीशन बन सकती है। यहां से फिर छह डब्बे बना लेंगे। तो देखिए यहां क्या करेंगे, फिर से आप छह डब्बे बना लेंगे, एक डब्बा, दो डब्बा, तीन, चार, पाँच और छः, छह डब्बे आपने बना लिए। अब देखो आप प्रारंभ में पाँच रख दो, अंत में छह रख दो। तो इस प्रकार भी देखो आपका दोनों छोरों पर छह और पाँच हो गए। तो देखिए ये दोनों कंडीशन इस क्वेश्चन में लागू हो सकती है, इसमें कोई फिक्स वैल्यू नहीं बोला है ना कि प्रारंभ में छह और अंत में पाँच, दोनों छोरों पर बोला है, तो ऐसे बना सकते हैं। तो यहाँ देखो छह और पाँच फिक्स हो गए, तो यहाँ देखो कितना बचेगा, एक, दो, तीन और चार, यानी यहाँ पे डब्बे बचे हुए हैं चार। और कितने, ये नहीं समझना कि ये वाला चार है, ये गिनती जोड़ी हमने एक, दो, तीन और चार, हमने गिनती लिख दी है ताकि आपको समझ में आ जाए और कोई उसका दूसरा मतलब नहीं है। यानी आपकी चार जगह बची, चार लेटरों को व्यवस्थित करना है। तो इसका तरीका क्या होगा, फैक्टोरियल चार, और हमें पता है कि फैक्टोरियल चार का मान कितना होता है, चौबीस होता है। अब देखो जब प्रारंभ में पाँच और अंत में छह रखेंगे तो यहां से देखेंगे एक, दो, तीन और चार। तो यहां से देखेंगे इसको व्यवस्थित करने का तरीका क्या होगा, फैक्टोरियल चार, और फैक्टोरियल चार का मतलब होता है चौबीस। फैक्टोरियल चार का मतलब क्या होता है, चौबीस होगा। तो देखो अगर छह रखेंगे प्रारंभ में, पांच रखेंगे अंत में, तो कुल चौबीस ले, चौबीस संख्याएं बनाई जा सकती हैं। अगर पांच रखेंगे प्रारंभ में, छह रखेंगे अंत में, तो कुल चौबीस संख्याएं बनाई सकती हैं। यानी इसको कुल कितनी संख्याएं बनाई जा सकती हैं, तो कुल तरीके या कुल संख्या बना सकते हैं चौबीस दूनी अड़तालीस।
तो यहाँ से देख लेंगे कुल तरीके कितने होंगे, चौबीस धन चौबीस यानी कितना, अड़तालीस। तो ये हो जाएगा चौबीस धन चौबीस, तो चौबीस और चौबीस कितना हो जाएगा आपका, फोर्टी एट आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आप इसको अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब इस प्रकार से हमारा टाइप सेवेंथ क्या होता है, खत्म होता है। तो टाइप सेवेंथ सबको समझ में आ गया है। इस टाइप का क्वेश्चन बन जाएगा तो कमेंट बन जाएगा तो यस करिए, अगर नहीं समझ में आया तो नो करिए, तो हम आपको दोबारा से बता देते हैं। तो चलिए जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए यस की नो, जल्दी जल्दी बताइए सब लोग यस की नो। तो जो लोग आज जुड़े हैं हमारे साथ लाइव के माध्यम से, तो इनसे एक रिक्वेस्ट है कि बेटा आप जो है पिछली क्लास देखो पहले दोनों, फिर और अच्छे तरीके से चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। ठीक है, तो इस प्रकार से टाइप सिक्स और टाइप सेवेंथ आपका खत्म होता है। अब चलिए बनाएंगे टाइप एट। टाइप एट, एट आपका और आसान क्वेश्चन है। यहाँ से देखेंगे हम एक एक टाइप के आपको क्वेश्चन बताते चलते हैं। गर्मी बहुत है और हमको जो है प्यास भी लगाई है, तो आप लोगों को भी लगाई होगी। चलिए तो सब लोग एक मिनट का ब्रेक ले लेंगे और सब लोग जल्दी जल्दी क्या कर लेंगे, पानी पी लेंगे। जिनको प्यास भी नहीं लगी है वो भी हमारे साथ अगर जुड़े हुए हैं तो पानी ज़रूर पी लेंगे, क्योंकि अगर हम पिएंगे आप नहीं पियोगे तो हमको अच्छा नहीं लगेगा। तो जल्दी जल्दी उठिए, बाद में आप क्लास देख लेना, हम रुके हुए हैं, हम भी पानी पी रहे हैं, आप भी पानी पी लीजिए। इस पानी का हमारे जीवन में बहुत महत्व है। जिस प्रकार आज ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा आवश्यकता हो रही है, अगर इसी तरीके से हम अपनी मनमानी करते रहे तो इस पानी के लिए भी हमको दर दर भटकना पड़ेगा। तो आप लोग अपने वातावरण को स्वच्छ बनाए रखें, पेड़ लगाइए। ऐसा नहीं कि पेड़ लगा दिया और मुरझा गया। पेड़, लोग कहते हैं कि हर आदमी को एक पेड़ लगाना चाहिए। मैं तो कहता हूँ हर आदमी को एक पेड़ नहीं लगाना चाहिए, एक परिवार को एक पेड़ लगाना चाहिए, मगर उस पेड़ की देख रेख करना चाहिए ताकि वो बड़ा हो सके, फल फूल सके। पेड़ लगा दिया, फोटो खिंचवा ली और पेड़ मर गया। पेड़ ऐसे नहीं होता। पेड़ जैसे बच्चा छोटा होता है उसको बड़ा करने के लिए ज़िंदगी भर मेहनत करनी पड़ती है, यानी शुरू के पाँच छः साल मेहनत करना पड़ता है ना, उसी प्रकार पेड़ में भी मेहनत करनी पड़ती है। तो आप लोग सौ पेड़ लगाने से अच्छा है एक पेड़ लगाओ, उसको पूरा कंप्लीट करो। ऐसा नहीं कि अभी देखिए आजकल सोशल मीडिया में चल रहा है कि लोग किसी को ए, कुछ हेल्प करते हैं, फोटो पहले खिंचवा लेते हैं। नहीं, कुछ करते हैं दिखावा पहले फेसबुक पर पहले डाल देते हैं। कोई भी धार्मिक आयोजन होता है तो पूजा भगवान की बाद में होगी और पहले डाल देंगे कि दर्शन करते हुए, यज्ञ करते हुए, हवन करते हुए। ये सब चीज़ों का बावंडर नहीं किया जाता, क्योंकि जो है अंधविश्वास और बावंडर से आप बचना है आपको। तो आप लोगों को ज़्यादा फोटो खींचने, फोटो खींचने का भी सीजन होता है। शादियों में जाओ, बढ़िया सेल्फी लो, यहाँ से लो वहाँ से लो, वो अलग मैटर होता है। वहाँ अब ऐसे धार्मिक कार्यों में, ऐसे पेड़ खींचने में आपको अपना दिखावा नहीं करना चाहिए। पेड़ की फोटो खींचो, मंदिरों की फोटो खींचो, उनके लिए बढ़ावा करो, समाज में कुछ अच्छा करो, ऐसा नहीं जिससे आपका नाम खराब हो। और देखिए कितना भयंकर मचा हुआ है आजकल। तो आप लोग जल्दी से पानी पी लीजिए, फिर हम भी पीते हैं, फिर क्लास स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हमारा काम है पढ़ाना और आपका काम है पढ़ना। क्योंकि राजनेता और राजनीति में अपन को नहीं पढ़ना है। इन राजनेताओं और राजनीतियों की वजह से ही समाज में जो आज भेदभाव मचा हुआ है, तो इसका एक ही कारण है। नहीं, इसके पहले हमने देखा है कि हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई आपस में रहते थे, किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होता था। और हम लोग अब जो है युवा पीढ़ी आएगी तो इसमें सुधार करेंगे और ऐसे नेताओं को जो राजनीति में जाति और धर्म का भेदभाव कराए, इनको समाज से अलग कर देंगे। तो आप लोग अच्छे से पढ़िए, क्योंकि पढ़ी लिखी युवा पीढ़ी ही देश का निर्माण करेगी। चलिए समझेंगे बात, सब लोग समझ गए होंगे ना। हम मानते हैं कि हमारा जो स्टूडेंट है, हमारा पढ़ने वाला स्टूडेंट आगे चल के एक बहुत अच्छा देश का नागरिक बनेगा, नौकरी पाएगा, वो अलग मैटर है, नौकरी तो पाएगा ही पाएगा, मगर एक नौकरी पाने के साथ एक देश का अच्छा नागरिक होना भी जरूरी है। नहीं, आप लोगों ने बहुत से नौकरी वालों को देखा होगा, पीते हैं दारू और घूमते रहते हैं, तो ऐसी नौकरी का ज़िंदगी में कोई मतलब नहीं है। आप लोग अच्छे नागरिक बनिए, पानी पीजिए। चलिए सब लोग पीते हैं। आज बड़ा गिलास नहीं है, छोटे गिलास में मज़ा कम आता है हमको। एक गिलास और पिला दीजिए, आप, आप लोग भी एक गिलास और पी लीजिए। हैबिट हमारा थोड़ा सा बड़ा गिलास पानी पीने की है, पानी ज़्यादा पीना चाहिए, आप लोग भी पीजिए। चलिए अब नॉन स्टॉप शुरू करते हैं। अब बातें नहीं करेंगे, अब सिर्फ क्या करेंगे, काम करेंगे। तो चलिए आए, आपको सिक्स और सेवेंथ पढ़ा चुके थे, अब पढ़ाते हैं कौन सा टाइप, एट नंबर का। तो एट नंबर का टाइप आपको हम पढ़ाने वाले हैं। तो चीज़ों को आपको अच्छे तरीके से समझना है और एट नंबर के टाइप को कंप्लीट करना है। तो ध्यान से देखेंगे एट नंबर का टाइप आपका क्या कह रहा है। शब्द वॉबल्स, वॉबल्स से कितने शब्द बन सकते हैं यदि शब्द ई प्रारंभ में हो। यानी बहुत ही छोटा क्वेश्चन है ये। ये ऐसा कह सकते हैं कि ये बहुत ही छोटा क्वेश्चन है। भी ओ डब्लू, इसको ओ को हमने छोटा कर दिया है तो ओ को कर देंगे बड़ा। V O W E L S.
देखो क्या कह रहा है, से कितने शब्द बन सकते हैं यदि शब्द ई प्रारंभ में हो। तो टोटल लेटर कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। अब देखो छः हैं तो आपको क्या करना है, छः डब्बे बना लेना है। छः है ना, तो देखो आराम से समझेंगे, आपको ऐसी फीलिंग आनी चाहिए कि ऑफलाइन क्लास चल रही है। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। यहाँ से देखेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। अब देखो सवाल में क्या बोला है कि ई से, ई से प्रारंभ हो। अब देखेंगे यहाँ से ई क्या हो, ई से प्रारंभ हो। तो देखो ई से प्रारंभ हो यानी ई तो क्या कर दिया गया, फिक्स कर दिया गया है। अब छह में से एक लेटर आपका क्या कर दिया गया है, फिक्स कर दिया गया है। तो बताओ कितने लेटर बचेंगे आपके, बचेंगे पांच। तो एक यहां देखो कितने डब्बे हैं आपके, दो, तीन, चार और पाँच। तो टोटल पांच लेटर हैं। तो इन पांच लेटरों को इन पांच डब्बों में कितने प्रकार से व्यवस्थित किया सकता है, तो पांच प्रकार से। पांच प्रकार से नहीं, कितने प्रकार से, फैक्टोरियल पांच प्रकार से। कितने प्रकार से, फैक्टोरियल पांच प्रकार से। और फैक्टोरियल पांच का मतलब होता है पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। तो यहाँ से ध्यान से देखेंगे कि फैक्टोरियल पाँच का मान आपका होता है एक सौ बीस। कितना होता है, एक सौ बीस। सबको याद है, इसलिए गुणा कराने का कोई मतलब नहीं है। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए यहां से देखेंगे, इस क्वेश्चन को आप लोग नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन बनाते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, दिल्ली। अब दिल्ली शब्द ऐसा है कि कोई दिल्ली बोलेगा, कोई दिल्ली बोलेगा, कोई दिल्ली बोलेगा, तो आप लोग किसी भी प्रकार से बोल सकते हैं, उसका स्पेलिंग क्या होता है, एक ही होता है। समझ रहे हैं ना। कुछ लोग तो ऐसा बोल देते हैं कि chhatarpur को भी इतना इंग्लिश से बोलते हैं कि हमें लगने लगता है कि ये फ्रांस की राजधानी पेरिस है। तो अब इतना अंग्रेजी भी सीखना अच्छी बात नहीं है। अंग्रेजी सीखिए वो अलग मैटर है, मगर शुद्ध भाषा भी सीख लीजिए, सही उच्चारण भी सीखिए। तो चलिए देखेंगे दिल्ली शब्द के अक्षरों से डी से शुरू होने वाले कुल कितने शब्द बनाए जा सकते हैं। तो यहाँ से देखेंगे Delhi, D E L H I. तो ध्यान से देखिएगा, दिल्ली शब्द के अक्षरों से डी से शुरू होने वाले कुल कितने शब्द बनाए जा सकते हैं। तो यहां से देखेंगे दिल्ली में टोटल कितने लेटर हैं आपके, पांच। टोटल कितने हैं, पांच। तो पांच क्या करेंगे हम, डब्बे बना लेंगे। ये देखेंगे एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब देखो सवाल में बोला कि डी से प्रारंभ करना है, यानी डी से प्रारंभ कर कर आप कितने टोटल शब्द बना सकते हैं। तो देखिए ये तो और आसान हो गया कि डी से फिक्स करना है तो इन्हीं का स्थान आपस में बदला जा सकता है। और टोटल कितने प्लेस हैं आपके? फोर, यानी फोर आपके प्लेस हैं जहां आपको फोर लेटरों को व्यवस्थित करना है। तो ध्यान से देखिए कुल कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है, चार प्रकार से। तो चार चार जगह है, चार लेटरों को रखना है, तो इसको व्यवस्थित करने का तरीका होगा फैक्टोरियल फोर। और फैक्टोरियल फोर का मान हमको पता है, फैक्टोरियल फोर का मतलब होता है four into three into two into one. तो फैक्टोरियल फोर का मतलब कितना होता है, ट्वेंटी फोर। यानी फैक्टोरियल चार का मान सब लोगों को याद है ना कि फैक्टोरियल चार का मान आपका होता है कितना, चौबीस। उम्मीद करते हैं कि आपको ये समझ में आ गया होगा। अब समझ में आ गया है तो ध्यान से देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन समझेंगे, डॉटर शब्द के अक्षरों से ए, कितने शब्द बनाए जा सकते हैं जबकि प्रारंभ में ए हो। अब देखिए यहां से daughter D A U G H T E R. अब देखेंगे कि डॉटर शब्द से हम कितने, डॉटर शब्द से कितने अक्षरों से, डॉटर शब्द के अक्षरों से कितने शब्द बनाए जा सकते हैं जबकि प्रारंभ में ए हो। अब देखिए प्रारंभ में ए हो यानी आप देखिए टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, तो इनको व्यवस्थित करने का तरीका होगा कितना होगा, आठ डब्बे बना लीजिए, आठ डब्बे बना लेंगे तो ये हो जाएगा एक, फिर देखेंगे हो जाएगा दो, फिर देखेंगे हो जाएगा तीन, चार, पाँच, छः और दो यहाँ बना लीजिए ऐसे, तो ये हो जाएगा टोटल कितना, आठ। अब आपसे प्रारंभ में क्या बोला है कि जब प्रारंभ ए से हो यानी इन आठ में से आपका एक क्या कर दिया गया है, फिक्स कर दिया गया है, तो टोटल कितने लेटर बचेंगे, सेवन। तो सेवन को कहाँ रख सकते हैं, इन सात डब्बों में रख सकते हैं। देखेंगे एक, यहाँ से देखेंगे दो, ये देखिएगा तीन, और यहाँ से देखेंगे चार, और ये हो जाएगा पाँच, और ये हो जाएगा आपका छः, और ये हो जाएगा सात। यानी कितने डब्बे हैं आपके, सात, और कितने लेटरों को व्यवस्थित करना है, सात। तो इनको रखने का तरीका क्या होगा, फैक्टोरियल सेवन। और फैक्टोरियल सेवन का मतलब होता है आपका seven into Six into five into four into three into two into one. तो देखो यहाँ से अब फैक्टोरियल सेवन का मान सबने याद कर लिया है। जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपका फैक्टोरियल सेवन का मान कितना होगा। जल्दी जल्दी सब लोग आंसर बताइएगा। तो देखो यहाँ से फैक्टोरियल सेवन का मान होता है पचास चालीस, कितना होगा? पचास चालीस, यानी पाँच हज़ार चालीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपका ये सिक्स, सेवन और एट तीन प्रकार क्वेश्चन हो गई, तो एट टाइप आपका कंप्लीट होता है। उम्मीद करते हैं कि सबको ये हमारा टाइप बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो आप लोग इसको अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए। अब देखो आठ टाइप हो गए, अब कौन सा पढ़ना है हमको? नाइन। तो नाइन टाइप आप अच्छे तरीके से बना लीजिए और आपको तीनों टाइप बहुत अच्छे समझ में आ गए होंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको ये सिक्स, सेवन और एट नंबर का बहुत अच्छे समझ में आ गया है। क्यों समझ में आया है कि नहीं आ गया होगा? तो यहाँ से देखेंगे कुछ लड़के हैं जो हमारे डेली पढ़ते हैं, बहुत अच्छा पढ़ते हैं और उम्मीद है कि आगे पढ़ते रहेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग ऐसे लोग जो है प्रेरित हों और पढ़ें और अपने मित्रों को सलाह दें कि आप लोग भी ज़्यादा से ज़्यादा जो है पढ़िए। इसमें देखिए काफ़ी सारे लोग हैं जिनका हम नाम तो नहीं ले पाएंगे, मगर कुछ शरारती लोग भी हैं जो फालतू कमेंट करते हैं। तो ऐसे लोग सुधर जाएं, नहीं तो हम मारेंगे बहुत और आपको मारेंगे, याद रखना, इसीलिए फालतू के कमेंट नहीं करना। देखिए कुछ लोग समझ भी गए होंगे, तो आप लोग कल से ऐसे कमेंट नहीं करेंगे। अब देखिए आपका जो है नाइन नंबर का क्वेश्चन क्या है, नाइन नंबर का टाइप क्या है आपका। देखिए क्या क्वेश्चन कह रहा है, शब्द है आपका, आप देखिएगा एक ऐसे ही क्वेश्चन बना लेते हैं, डॉटर। डॉटर से ही एक अच्छा क्वेश्चन बनने वाला है। डॉटर शब्द के अक्षरों से कितने शब्द बनाए जा सकते हैं जबकि स्वर सम स्थानों पर हों। ये आपका जो है नाइन टाइप का पहला क्वेश्चन है। तो समझेंगे डॉटर शब्द से कितने शब्द बनाए जा सकते हैं। तो देखेंगे यहाँ से daughter D A U G H T E R, यहाँ से देखेंगे डॉटर। अब देखिए क्या क्वेश्चन में कहा है कि डॉटर शब्द से, डॉटर शब्द के अक्षरों से कितने शब्द बनाए जा सकते हैं, यानी डॉटर के लेटरों से कितने शब्द बन सकते हैं जबकि स्वर हमें स्वर के किस स्थानों पर हो, सम स्थानों पर, यानी ऐसे कितने शब्द बन सकते हैं कि जो स्वर आएंगे वो हमेशा सम स्थानों पर आएंगे। तो ये बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन नहीं है। क्या है, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है। तो चलिए इस मज़ेदार क्वेश्चन को आपको हम बताते हैं। तो देखिए टोटल लेटर कितने हैं, आठ। तो आपको क्या करना है, आठ डब्बे बना लेना है।
हम आपको पूरे टाइप सिखा देंगे तो आपसे ये बहुत अच्छा बनने लगेगा और आप permutation सीख जाएंगे और इस तरीके सीख जाएंगे कि आपको भविष्य में पढ़ना नहीं पड़ेगा। तो ध्यान से देखेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और एक और ऐसे बना लेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो नाम लिख लीजिए, यहाँ से नंबरिंग कर लें, एक, फिर हो जाएगा दो, फिर हो जाएगा तीन, फिर हो जाएगा आपका चार, फिर होगा आपका पाँच और फिर होगा छः और यहाँ हो जाएगा सात और यहाँ हो जाएगा आठ। अब कहा है कि डॉटर शब्द के अक्षरों से कितने शब्द बन सकते हैं, जबकि स्वर है, स्वर हमेशा कहाँ है, सम स्थानों पर। तो देखिए भैया, यहाँ से स्वर कितने हैं, स्वर बताइए आप, स्वर कौन कौन से हैं। देखो तो ए, यू और इसके बाद कौन है, ई, यानी स्वर कितने हैं, तीन, तीन है ना, और है कि और नहीं है, कितने हैं, केवल तीन हैं। तो देखो स्वर को कहां पे लाना है, सम स्थानों पर। सम का मतलब क्या होता है, जो टू से डिविजिबल हो, यानी दो। देखो सम कौन कौन से हैं, ये एक, ये हो गया दो, चार, छह और आठ, यानी आपके जो सम हैं वो कितने हैं, यानी सम स्थान कितने हैं, चार हैं। तो देखिए यहां से अब ये अच्छा टाइप है, तो देखो हम आपको बता देते हैं कि सम ऐसी कितनी जगहें हैं जहां पे स्वर बैठ सकते हैं, बताओ। तो ऐसी कितनी जगहें हैं, चार, यानी चार ऐसी जगहें हैं जहां पे स्वर बैठ सकते हैं, मगर स्वर कितने हैं, तीन। तो अब समझना है कि चार कुर्सियों में, क्वेश्चन पिछले वीडियो में पढ़ा है कि चार कुर्सियों में तीन लोगों को कितने प्रकार से बैठाया जा सकता है, तो वही क्वेश्चन बनेगा ना कि चार ऐसी जगहें हैं जहां पे स्वरों को बैठाया जा सकता है और हमारे पास स्वर कितने हैं, तो तीन हैं। तो वही आपका क्वेश्चन बन गया कि चार जगहों में, यानी चार कुर्सियों में, टोटल चार कुर्सी में तीन लोगों को कितने प्रकार से बैठाया जा सकता है। तो वहां पे permutation का फार्मूला लगाते थे ना, बोलो लगाते थे ना, तो उसी प्रकार से ये क्वेश्चन बनेगा। देखो हम आपको बताते हैं, समझने की कोशिश करिएगा कि टोटल जगहें हैं चार, ये देखो चार जगह हैं और चार जगह में कितने स्वरों को बैठाना है, तो स्वर हैं आपके पास में कितने, तीन। कितने स्वर हैं, तीन। तो देखो चार ऐसी जगहें हैं जहां पे स्वर बैठ सकते हैं और स्वर कितने हैं आपके, तीन हैं। तो इस प्रकार से आप बना सकते हैं।
अब देखिएगा, यानी तीन स्वर हैं, इसके अलावा आपके क्या हैं, इन पर तो देखो आप बैठ सकते हैं, कौन बैठ सकते हैं, इन पर बैठ सकते हैं स्वर, इनमें व्यंजनों को बैठने का अधिकार नहीं है। अब बताओ तो कितने व्यंजन बचे आपके, तो जब चार में से तीन हो गए तो कितने व्यंजन बचे, पांच। टोटल लेटर कितने हैं, आठ है, तो उनको बैठने का तरीका होगा कितना, फैक्टोरियल पांच, क्योंकि, ए, टोटल आठ थे, आठ में से तीन हो गए और कितने बचे, पांच, तो हो जाएगा फैक्टोरियल पांच। तो इसको सॉल्व करने का हमने फार्मूला बताया था, यहां से आ जाएगा फैक्टोरियल चार और नीचे आ जाएगा आपका चार माइनस तीन, तो यहां से देखेंगे नीचे आ जाएगा आपका चार माइनस का तीन, तो चार माइनस का तीन इंटू फैक्टोरियल पाँच। ये देखो, अब देखेंगे यहाँ से, तो यहाँ थोड़ा सा हम लिख देंगे तो आप लोग समझ जाइएगा, ये हो जाएगा फैक्टोरियल चार और चार में से तीन घटाएंगे तो फैक्टोरियल एक आएगा। तो यहाँ से देखेंगे फैक्टोरियल आ गया एक और फिर देखेंगे फैक्टोरियल पाँच, तो फैक्टोरियल एक का मान तो एक होता है, देखेंगे फैक्टोरियल चार का मान होता है आपका चौबीस, फैक्टोरियल पाँच का मान होता है एक सौ बीस होता है ना। अब देखेंगे गुणा करा दो जीरो, बारह चौको अड़तालीस की आठ हासिल कितना आया चार, और बारह दूनी चौबीस और चार अट्ठाईस, तो ये हो जाएगा आपका अट्ठाईस सौ अस्सी। यानी डॉटर शब्द को कुल अट्ठाईस सौ अस्सी प्रकार से लिख सकते हैं कि स्वर किस स्थानों पर आएंगे, सम स्थानों पर आएंगे। मजेदार क्वेश्चन है, कुछ लोगों को समझ में नहीं आया होगा, तो आपको अभी समझ में नहीं आ रहा लाइव में, तो आप बाद में वीडियो को रोक के जब क्लास खत्म हो जाए, अभी नहीं, अभी, अभी आगे पढ़िए, आपको हम अगला क्वेश्चन और बताते हैं, समझ में आएगा, बाद में इसको अच्छे से देख लीजिएगा। अब चलिए, तो उम्मीद करते हैं कि समझ में आया होगा, समझ में आएगा, समझ में आएगा, समझने की कोशिश करिए तो समझ में आ जाएगा। चलिए ध्यान से देखते हैं, इसके बाद आपको बताते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन आपको बनाना है, समझना है अगले क्वेश्चन को बहुत अच्छे तरीके से। तो देखेंगे अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, detail, D E T A L T A I L, detail शब्द के अक्षरों से कितने शब्द बनाए जा सकते हैं जबकि स्वर विषम स्थानों पर हो। तो यहां से देखेंगे डिटेल, यानी D E T A I L, यहां से देखेंगे डिटेल, ये समझेंगे डिटेल। डिटेल शब्द के अक्षरों से कितने शब्द बनाए जा सकते हैं जबकि स्वर विषम स्थानों पर हो, यानी स्वर कहां पे हो, विषम स्थानों पर। तो चलिए यहां से देखिए डिटेल में टोटल लेटर कितने हैं आपके, सिक्स। तो यहां से देखो सिक्स हैं, तो आपने क्या किया, छह डब्बे बना लिए। ये देखो एक, देखेंगे दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक ये बन जाएगा छः। चलिए ध्यान से देखेंगे तो अब देखो यहाँ से आप इनकी नंबरिंग कर लीजिए। तो यहाँ आएगा वन, ये आ जाएगा टू, ये आ जाएगा थ्री और ये आ जाएगा फोर, ये आ जाएगा फाइव और ये आ जाएगा सिक्स। तो देखो यहाँ से आपसे क्या बोला है कि डिटेल शब्द के अक्षरों कितने प्रकार से लिख सकते हैं कि स्वर कहाँ हो, विषम स्थानों पर। तो देखिए स्वर जो है कौन कौन से स्वर हैं इसमें, तो स्वर है आपका ई, ए और आई। तो इनको विषम स्थानों पर लाना है, तो विषम स्थान कौन है, एक, फिर कौन है तीन और फिर कौन है पाँच। यानी देखो विषम स्थान कितने हैं, तीन। तीन आपके विषम स्थान हैं और इन तीन विषम स्थानों पर कितने स्वरों को लाना है, तीन स्वरों को। तो यहां से देखेंगे फिर आपका तरीका बन जाएगा कि तीन ऐसी टोटल जगह हैं। कितनी जगह हैं, तीन, और तीन जगह में कितने स्वरों को बैठाना है, तीन स्वरों को बैठाना है, क्योंकि देखो तीन स्वर हैं तो ये हो जाएगा तीन। अब देखो टोटल लेटर कितने थे, छः, और छः में से कितने व्यवस्थित हो चुके हैं, तीन, तो कितने बचे आपके, तीन और बचे। तो उनको व्यवस्थित करने का तरीका हो जाएगा फैक्टोरियल तीन। अब देखो इसको सॉल्व करेंगे तो यह आ जाएगा फैक्टोरियल थ्री, और जब थ्री में से थ्री घटा दोगे तो कितना आएगा फैक्टोरियल जीरो। और हमने आपको याद कराया है, बोलो याद कराया है कि नहीं कराया, फैक्टोरियल जीरो का मान कितना होता है, एक। तो यहाँ से ध्यान से देखेंगे ये हो जाएगा फैक्टोरियल थ्री, और थ्री में से जब थ्री घट जाएगा तो बचेगा फैक्टोरियल जीरो, और यहाँ से देखेंगे तो ये हो जाएगा फैक्टोरियल थ्री। फैक्टोरियल जीरो का मान होता है आपका कितना, एक, और फैक्टोरियल थ्री का मान सिक्स, और इस फैक्टोरियल थ्री का मान सिक्स, और सिक्स इंटू सिक्स का इंटू करा दोगे तो आ जाएगा थर्टी सिक्स, यानी थर्टी सिक्स आपका राइट आंसर हो गया। तो समझ में आ गया कि नहीं, बोलो समझ में आ गया ना। तो कैसा क्वेश्चन था ये, बहुत मजेदार क्वेश्चन था। आज हम आपको बहुत मजेदार मजेदार क्वेश्चन पढ़ाने वाले हैं, तो आप लोग इन क्वेश्चनों को बहुत अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए, कॉपी में लिख लीजिए और अच्छे तरीके से इनको समझ लीजिए। अब चलिए ध्यान से देखेंगे, कहीं जाएंगे नहीं, चीज़ों को समझेंगे। चलिए ध्यान से देखो, ध्यान से देखना है, ध्यान से देखिए। और अब देखो अगला क्वेश्चन बनाते हैं, बहुत ही प्यारा शब्द है जॉक, जी ओ के ई। शब्द के अक्षरों से निर्मित ऐसे शब्दों जिनमें स्वर और व्यंजन एकांतर क्रम में हो की संख्या है। यानी देखो ये जैसा नाम वैसा काम, मगर ये इतना आसान क्वेश्चन नहीं है। आप लोग देखिए जी ओ के ई यानी जॉक, देखो, जॉक शब्द के अक्षरों से निर्मित ऐसे शब्द जिनमें स्वर और व्यंजन एकांतर क्रम में हो, ऐसे कितने तरीके हैं? यानी ऐसे कितने तरीके हैं कि स्वर और व्यंजन का हो एकांतर क्रम में, तो ऐसे कितने तरीके बन सकते हैं? तो चलिए हम बताते हैं आपको। अब देखिए ये क्वेश्चन कैसा क्वेश्चन है, लड़के बहुत ज़्यादा गलती करते हैं, अब हम समझाते हैं। देखिए जॉक शब्द को आप जो है एकांतर क्रम में स्वर और व्यंजन हो, एकांतर का मतलब होता है कि एक छोड़कर एक, यानी एक बार स्वर आए और एक बार क्या आए, व्यंजन। तो देखिए यहां से देखो स्वर क्या है आपका, ओ और ई। तो देखो यहां से हमने ऐसा बना लिया कि जे और के और ओ और ई। तो यहां देखो यहां एकांतर क्रम में लिखे हुए हैं। तो देखिए इसको लिखने का तरीका क्या होगा, देखो यहां ध्यान से देखेंगे तो इसको एक ही तरीका है इसका। देखो कि ओ यहां लिखेगा, ई यहां लिखेगा, या तो ई यहां लिखेगा या तो ओ यहां लिखेगा। तो इसको मतलब इसको लिख सकते हैं फैक्टोरियल दो, क्योंकि इसको दो प्रकार से लिखा जा सकता है। तो अब देखो और यहां देखो जे और के, तो इसको किस प्रकार से लिखा जा सकता है कि के यहां आएगा या तो जे यहां आएगा, यानी आपस में स्थान बदल सकते हैं। तो इसको लिखने का भी तरीका कितना होगा, फैक्टोरियल दो, और फैक्टोरियल दो गुणा फैक्टोरियल दो तो कितना हो जाएगा, फैक्टोरियल दो का मान दो, फैक्टोरियल दो का मान दो, तो टोटल कितना हो जाएगा चार। तो ये देखो आ जाएगा चार। या आप और ऐसे लिख सकते हैं, या देखो इसमें एक कंडीशन और बन रही है कि जे से शुरू कर रहे हैं, या देखो जे से ना शुरू करके हम स्वर से शुरू करें, तो यानी ओ लिखेंगे, फिर यहाँ जे लिख दें और यहाँ क्या लिख दें, यहाँ लिख दें ई और यहाँ लिख दीजिए लास्ट में आप के। तो क्या ऐसा नहीं बन सकता क्या? ऐसा भी बन सकता है, क्योंकि यहाँ भी देखो स्वर और व्यंजन क्या है एकांतर क्रम में, तो यहाँ भी वही तरीका होगा कि आप ओ और ई के स्थान आपस में बदल सकते हैं। तो स्वरों को लिखने का तरीका होगा फैक्टोरियल दो और व्यंजनों को लिखने का तरीका होगा फैक्टोरियल दो। तो हमें पता है कि फैक्टोरियल दो का मान दो, फैक्टोरियल दो का मान दो, तो दो गुणा दो कितना होगा चार, तो कितना हो जाएगा चार हो जाएगा। तो कुल कितने तरीके हो जाएंगे, तो ध्यान से देखेंगे कुल तरीके। तो यहाँ से देखो समझिएगा कुल तरीके, तो चार वहाँ चार यहाँ, तो कुल तरीकों की संख्या हो जाएगी चार धन चार, यानी कितना कुल तरीके हो जाएंगे आपके आठ। तो राइट आपका आंसर कितना आ जाएगा, आठ आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इस टाइप का ये लास्ट क्वेश्चन था। तो ये आपका टाइप कौन सा हो गया, नौवां। तो इस प्रकार आपके हम जो है हमने जो वादा किया था कि आपको हम दस टाइप पढ़ाएंगे, तो उस वादे के मुताबिक हम आपके करीब आ रहे हैं और अब हम लाने वाले हैं आज का लास्ट टाइप, दसवां टाइप है। तो सब लोग अभी बोर तो नहीं हो रहे हैं, ऐसा तो नहीं है कि आप लोग पढ़ते पढ़ते बोर हो गए हों। तो चलिए एक बार खड़े हो जाइए जितने लोग बैठे हुए हैं थोड़ा सा खड़े हो जाइए, अगर बोर हो गए हो तो खड़े हो जाइए और खड़े होने के बाद बैठ जाइए। तो अब देखो, अब आपको बोरियत क्या हो गई होगी, कम लगी होगी। तो जो भी लोग वीडियो देख रहे हैं तो एक बार खड़े हो जाएं और दोबारा उसी स्थान पर फिर से कॉपी पेन पकड़ के बैठ जाइए, तो बोरियत आपकी कम हो जाएगी। चलिए, उम्मीद करते हैं कि सबने हमारी बात मानी होगी, एक बार खड़े हुए होंगे और दोबारा बैठ गए होंगे। चलिए अब देखो यहाँ से क्वेश्चन बनाते हैं आपका दसवां टाइप है। दसवां टाइप आपका बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और क्वेश्चन को आपको समझना है। देखिए क्या क्वेश्चन कह रहा है। दसवें टाइप में आपको हम दो क्वेश्चन बताएंगे जो आपके UPSI में आए हुए हैं। बहुत ही प्यारा शब्द है मैनेजमेंट। मैनेजमेंट शब्द के अक्षरों को कितने तरह से क्रमबद्ध कर सकते हैं ताकि स्वरों और व्यंजनों की तुलनात्मक स्थिति वैसी ही रहे जैसी मैनेजमेंट में हो। यानी इस क्वेश्चन को समझना ही सबसे बड़ी बात है। आपसे क्या कहा है, मैनेजमेंट में स्वर, मैनेजमेंट शब्द से अक्षरों को कितने तरह से क्रम कर सकते हैं कि स्वर और व्यंजन की वैसी स्थिति रहे, यानी स्वर और व्यंजन वैसी स्थिति रहे जैसे मैनेजमेंट में जो नंबरिंग है उसी स्थान पर आए। तो यहाँ से देखेंगे आपको हम क्वेश्चन आपको ये समझा देते हैं और समझा देते हैं तो इसका मतलब है कि आपको समझ में आ जाएगा। तो देखते हैं यहाँ से मैनेजमेंट, स्पेलिंग होगी आपकी M A N manage, M A N G E M E N T. ये देखेंगे मैनेजमेंट, मैनेजमेंट आपका लिख गया M A N A G E M E N T. तो आप एक काम करें, व्यंजनों को अलग कर लें, स्वरों को अलग कर लें। तो व्यंजन कौन कौन से हैं, व्यंजन है आपका एम, फिर देखो क्या है एन, फिर है आपका एम हो गया, फिर हो गया आप ये देखो एम हो गया, फिर एन हो गया, फिर हो गया आपका जी, तो जी लिख लेंगे। फिर देखो आपका हो गया एम, तो एम लिख लेंगे, और फिर देखो ये आपका एन हो गया तो एन लिख लेंगे, और आपका टी हो गया तो टी लिख लेंगे। ये देखो क्या लिख गए आपके, ये लिख गए आपके व्यंजन। अब स्वर कौन कौन से हैं तो देखेंगे ये ए हो गया तो इसको ए लिख लिया, फिर देखो ये ए है तो इसको ए लिख लिया, और ये देखो ई है तो ई लिख लिया, और ये एक ई है तो ई लिख लिया। ये क्या हो गए आपके स्वर हो गए। तो देखो ऐसे टाइप के क्वेश्चन हम कैसे बनाएंगे, ध्यान से देखिएगा।
हंसिएगा नहीं। देखो ये लड़का हंस रहा है, कैसे दांत दांत निकाल के हंस रहा है, तो हंसना क्या है, मना है। ये टाइप लास्ट है, अच्छे से पढ़ लो। अभी दांत निकाल रहे हो, हम कहें इस क्वेश्चन का आंसर कितना आएगा, तो दांत निकालने के साथ मुंह भी खुल जाएगा और आंसर नहीं आएगा। नहीं आएगा ना, नहीं बनेगा। इसीलिए तो कह रहे हैं कि दांत नहीं निकालो, चीज़ों को समझो। देखिए आप देखिए स्वरों को, व्यंजनों को व्यवस्थित करने का तरीका एक दो तीन चार पाँच और छः, छः है ना, तो देखो तीन और तीन छः, तो ये हो जाएगा फैक्टोरियल छः। हमने कहा था कोई लेटर अगर रिपीट है तो उसे क्या करना होता है, डिवाइड करना होता है ना। तो देखो क्या रिपीट है आपका, एम, तो एम कै बार है आपका, दो बार, तो ये देखो फैक्टोरियल टू से डिवाइड करेंगे। अब देखो यहाँ क्या रिपीट है, एन, तो एन कै बार आएगा, दो बार, तो यहाँ भी देखो फैक्टोरियल दो से डिवाइड करेंगे इन टू। अब देखो यहाँ कितने हैं स्वर, कितने हैं, चार, तो ये हो जाएगा फैक्टोरियल फोर। अब देखो यहाँ से क्या रिपीट है, ए कै बार आया है टू टाइम, तो फैक्टोरियल टू, ई कै बार आया है टू टाइम, तो फैक्टोरियल टू। अब देखेंगे यहाँ से आपको हम बताते हैं डायरेक्ट मेथड। फैक्टोरियल छः का मान याद है कितना, आप कह रहे हैं कितना, तो नहीं याद है, सात सौ बीस है। फैक्टोरियल दो का मान दो, फैक्टोरियल दो का मान दो, फैक्टोरियल चार का मान चौबीस, फैक्टोरियल दो का मान दो और फैक्टोरियल दो का मान दो, फैक्टोरियल दो का मान दो। तो देखो यहाँ से दो दूनी चार और चार से काट दो तो कै बार में कटेगा, छः बार में, छः बार में ना, और चार से काट दो तो अठारह चौको बहत्तर, एक सौ अस्सी, अठारह पंच नब्बे और अठारह छक्का एक सौ आठ, तो ये हो जाएगा दस सौ अस्सी। तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर कितना आ जाएगा, दस सौ अस्सी आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये समझ में आ गया होगा। हमें पता है समझ में, हम उम्मीद भर करते हैं, समझ में आया नहीं है, क्योंकि हमें आपकी शक्ल देखकर आपकी अक्ल का अंदाजा हो जाता है, इसीलिए हम गणित के क्या हैं, मास्टर हैं। तो अब देखो ये समझना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और समझ में नहीं आया तो एक बार पीछे वीडियो कर लेना जब खत्म हो जाए क्लास। हम अगला क्वेश्चन समझाते हैं तो अभी लाइव आपको समझ में आएगा, इसलिए आप ध्यान से देखिएगा। तो चलिए अब अगले क्वेश्चन को शक्ल और अक्ल दोनों को दिमाग लगा के पढ़ना है। तो अगला क्वेश्चन ध्यान से देखते हैं। ये क्वेश्चन UPSI 2017 के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। अभी UPSI का एग्जाम होगा तो ये permutation बहुत अच्छे तरीके से आएगा, तो आप लोग अच्छे तरीके से बना लें। अगर आप हमारा मात्र वीडियो देखते हैं, आप हमारे पूरा नोट्स कंप्लीट करते हैं, हम गारंटी लेते हैं कि आप किसी भी लेवल में एग्जाम दीजिए, permutation का क्वेश्चन बाहर नहीं जा सकता।
इस बात की गारंटी है, क्योंकि हम इतना अच्छा डिटेल से पढ़ा देंगे कि आपको यूट्यूब पर इतनी चीज़ें नहीं मिलेंगी। मिलेंगी तो मगर इतने सारे क्वेश्चन, इतने सारे टाइप नहीं मिलेंगे। चाहे तो आप सर्च कर लो permutation और देख लो कहाँ मिलते हैं, तो आपको बहुत कम ऐसी क्लासें मिलेंगी। अब देखिएगा, यहाँ से देखेंगे अगला क्वेश्चन बताते हैं, स्वर एवं व्यंजन वर्णों के अपेक्षित क्रमों को बिना बदले हुए। इसका मतलब ये है कि स्वर और व्यंजनों के क्रम नहीं बदलना है, बदले हुए पाटलिपुत्र शब्द के अक्षरों से कितने शब्द बनाए जा सकते हैं। यहाँ से देखो पाटलिपुत्र जो कि आपके पटना का बिहार पुराना नाम है, प्राचीन नाम है, तो यहाँ से देखेंगे P Patali, P A T P A T L I Pataliputra, P U T R A. Spelling तो सही है ना, देखेंगे समझेंगे, P A T L I P U T R A सही है। अब देखेंगे पाटलिपुत्र, क्या क्वेश्चन कहा है कि स्वर एवं व्यंजनों के अपेक्षित क्रमों को बिना बदले हुए पाटलिपुत्र शब्द के अक्षरों से कितने शब्द बनाए जा सकते हैं। तो यहाँ से देखो स्वरों और व्यंजनों का जो है अपेक्षित क्रम नहीं बदलना है, तो एक काम करो स्वरों को अलग लिख लो, व्यंजनों को अलग लिख लो और फिर मल्टीप्लाई करा लो तो आपका आ जाएगा। तो स्वर देखो कौन सा है, स्वर है पी, फिर देखो क्या है आपका टी, फिर है एल, फिर है पी टी आर। तो टोटल देखेंगे पी, फिर देखेंगे टी, फिर है एल, फिर है पी टी आर। ये देखो हमने क्या किया, स्वरों व्यंजनों को लिख लिया अलग। अब स्वरों को लिखेंगे तो स्वर है आपका ए, फिर देखेंगे आई, फिर यहाँ देखो यू और ए, तो ये हो जाएंगे आपके स्वर। टोटल देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो देखेंगे छः और चार दस। तो इनको लिखने का तरीका क्या होगा, फैक्टोरियल छः। अब देखो यहाँ से रिपीट है क्या, रिपीट है, क्या रिपीट है, पी कई बार आया है, दो बार, तो फैक्टोरियल दो। इसके अलावा कोई रिपीट है क्या, देखेंगे यहाँ से टी, टी कई बार आया है, दो बार, तो ये देखो फैक्टोरियल दो। अब ध्यान से देखेंगे यहाँ कितने हैं टोटल, चार। यहाँ रिपीट है क्या, ए कई बार, दो बार। तो बस इस क्वेश्चन का आपका आंसर आ जाएगा। और ध्यान से देखेंगे सॉल्व करना हमने आपको सिखा दिया है, तो आप लोग जो है सॉल्व कर लेंगे। फैक्टोरियल छः का मान कितना होता है, सात सौ बीस। फैक्टोरियल दो का मान दो, फैक्टोरियल दो का मान दो गुणा दो कितना, चार होगा। और फैक्टोरियल चार का मान होता है चौबीस और फैक्टोरियल दो का मान होता है दो, तो चार दूनी आठ, आठ तिया चौबीस है।
च-, चार दूनी आठ, आठ तिया चौबीस, यानी ये आंसर आएगा सात सौ बीस गुणा कितना, तीन, तो ये हो जाएगा जीरो, तीन दूनी छः और सात तिया इक्कीस, यानी इक्कीस सौ साठ। तो इस प्रकार से आपका ये 2160 राइट आंसर आ गया और ये दसवां टाइप खत्म हो गया। और उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए, समझ में आ गया है तो आप लोग एक काम करेंगे, जल्दी जल्दी इसको अपने मित्रों को शेयर कर दीजिए और बताइए कि आप भी permutation सीख लो। और जिस दिन चैप्टर खत्म हो जाएगा हम आपको पीडीएफ भेज देंगे। तो इसके लिए आप हमारा जो है व्हाट्सअप नंबर लिखा हुआ है, इस पर आप अपना व्हाट्सअप नंबर लिखकर हमको भेज दे, तो हम आपका नंबर सेव कर लेंगे और आपको पीडीएफ भेज देंगे। तो आपकी स्क्रीन पर व्हाट्सअप नंबर लिखा हुआ है। और जल्दी जल्दी आप लोग, आपके पास थोड़ा सा समय है, इसके बाद जो है आपकी जीएस की क्लास लाइव आने वाली है, फिर उसके बाद लास्ट में हमारी मैथ आएगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े रहें और अभी दो मिनट का समय है तो आप लोग आराम से थोड़ा सा एक दो बार खड़े होके बैठ लीजिए, माइंड को फ्रेश कर लीजिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अच्छे तरीके से पढ़ते रहिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को शेयर करिए। आपका एक लक्ष्य होना चाहिए, हम आपको देखो पैसे तो नहीं ले, ले रहे, फ्री पढ़ा रहे हैं, तो आपका भी सहयोग बनता है कि इस कोरोना काल में हम लोग आपके साथ हैं, तो आप भी हमारा सपोर्ट करें। जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं या बाद में देख रहे हैं, तो आप लोगों से प्लीज़ एक रिक्वेस्ट है कि आप जो है डेली के अगर दो से तीन यानी पाँच सब्सक्राइबर बढ़वाते हैं तो आप हमारा परिवार बड़ा करते चलेंगे। और आप कर सकते हैं, आप किसी के भी मोबाइल ले लीजिए अपने मित्रों का, उसमें स्वयं सब्सक्राइब करिए, क्योंकि उनसे बताओगे वो बद-, देख तो लेगा, करेगा नहीं, क्योंकि सब्सक्राइब करने में पता नहीं क्या लोगों को लगता है। तो आप जो है उसको मोबाइल में स्वयं सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने मित्रों को इस चैनल के बारे में बताइए और हम लोगों को जो है सपोर्ट करिए। हम आपको डेली पढ़ाएंगे और इसी एनर्जी के साथ पढ़ाएंगे। अगर आप लोग और परिवार बढ़ेगा तो और एनर्जी के साथ पढ़ाएंगे।